आप देख रहे हैं दखल न्यूज।
नमस्कार, मैं हूँ शेफाली, आप देख रहे हैं दखल न्यूज़। दखल न्यूज़ के खास चर्चा में आज हमारे साथ छत्तीसगढ़ के दमदार नेता Amit Jogi हैं। janta Congress के अध्यक्ष Amit Jogi से हम सवाल करेंगे और Amit Jogi, उम्मीद है कि उतनी ही दिलदारी से जवाब भी देंगे। Amit जी, सबसे पहला सवाल,
धन्यवाद शेफाली जी।
सबसे पहला सवाल आपसे करना चाहूँगी कि janta Congress क्यों?
प्रदेश के बयासी साल के इतिहास में यह हमारे लिए बहुत गौरव की बात है कि पहली बार एक क्षेत्रीय दल को भारत के चुनाव आयोग के द्वारा मान्यता प्राप्त हुई है। दो महीने के कम समय में हम अपना चुनाव चिन्ह चौदह परसेंट प्रदेश के मतदाताओं तक पहुँचा पाए। कम संसाधनों में भी चुनाव लड़कर आज हमारे गठबंधन के साथ विधायक विधानसभा में janta का प्रतिनिधित्व कर रहे हैं। आप अगर पूरे देश का पॉलिटिकल मैप देखेंगे तो 29 राज्यों में केवल तीन राज्य ही ऐसे बच गए जहाँ पे अभी तक क्षेत्रीय दल सत्ता में स्थापित नहीं हो पाए हैं, जिसमें मध्य प्रदेश, राजस्थान और छत्तीसगढ़ है। हमें मालूम है कि जो कदम हमने उठाया है वो एक चुनौतीपूर्ण कदम है। सफ़र लंबा रहेगा, संघर्षपूर्ण रहेगा। आदरणीय ममता बनर्जी जी ने बंगाल में जब तृणमूल पार्टी का गठन किया था सन अट्ठानवे में, दो हज़ार ग्यारह में तेरह साल बाद वो वहाँ सरकार बना पाई। हमारे पड़ोसी राज्य आंध्र प्रदेश की बात करें तो मेरे बड़े भाई जगन मोहन रेड्डी जी ने 2008 में वाईएसआर कांग्रेस का गठन किया। अभी 2019, 11 साल बाद उनकी सरकार बनी है। तो हम एक विचारधारा को लेकर आगे बढ़े हैं। हम चाहते हैं कि छत्तीसगढ़ के जो फैसले हैं वो छत्तीसगढ़ की धरती में छत्तीसगढ़ के लोग ही करें। बाकी जो दोनों राष्ट्रीय दल हैं उनका आला कमान, उनका हाई कमान दिल्ली में है, लेकिन मेरा आला कमान छत्तीसगढ़ की जनता है।
Amit जी, छत्तीसगढ़ की राजनीति मतलब अजीत Jogi हुआ करते थे। Amit, अजीत Jogi के अलावा राजनीति का कहीं से कहीं तक कोई संबंध किसी से जोड़ा नहीं जा सकता था, लेकिन उसके बावजूद आपको नहीं लगता कि आपने जब से janta Congress बनाई उसके बाद वो अंश बहुत कम आपको हासिल हुआ?
देखिए, मैं तो ये कहूँगा कि अजीत Jogi जी की एक ऐसी शख्सियत है कि वो एक व्यक्ति विशेष तक केंद्रित नहीं रह सकती। Jogi जी एक विचारधारा के पर्याय बन चुके हैं, जिसे हम छत्तीसगढ़ प्रथम विचारधारा के रूप में देखते हैं। और कई नेताओं ने छत्तीसगढ़ के इतिहास में, कई महापुरुषों ने प्रयास किया कि क्षेत्रीय दल बनाया जाए। स्वर्गीय विद्याचरण शुक्ला जी ने प्रयास किया, स्वर्गीय ताराचंद साहू जी ने प्रयास किया, स्वर्गीय खूबचंद बघेल जी ने प्रयास किया, पर उन्हें सफलता नहीं मिली। दो महीने में, कम समय में, कम संसाधनों में जो Jogi जी ने कर दिखाया है वो और कोई नहीं कर पाया बयासी साल के इतिहास में। और आज भी छत्तीसगढ़ की राजनीति के केंद्र बिंदु आदरणीय अजीत Jogi जी ही हैं। मेरा ये मानना है कि चाहे भारतीय janta पार्टी हो, चाहे इंडियन नेशनल कांग्रेस पार्टी हो, दोनों के नेताओं को जोगेरिया रोग हो गया है। बिना Jogi का नाम जपे उनसे कुछ काम नहीं होता है।
janta Jogi Jogi जपे और उसके बावजूद जो बहुत छोटा सा एक आपके गठबंधन पर सात सीटें आप हासिल कर पाए हैं, कहीं थोड़ा सा पछतावा कि कांग्रेस से क्यों अलग हुए, या कोई अफसोस कांग्रेस से अलग होने का, या गर्व है कि हमने janta Congress बनाई?
हमारे लिए तो बेहद खुशी की बात है। और अगर छत्तीसगढ़ में जैसे कि सामान्यतः चुनावी परिणाम रहे हैं, दोनों दलों में मात्र एक फीसदी से कम का मतों में अंतर रहा है। अगर उसी तरह के परिणाम 2018 की विधानसभा में भी आ जाते, 15 साल राज करने के बाद अगर भारतीय janta पार्टी 15 सीटों पर नहीं सिमट जाती, तो आज janta Congress Jogi Congress के बगैर कोई सरकार थोड़ी बनाने की सोच सकता था। तो हमने तो सही वक्त पर सही निर्णय लिया और ठीक है, हमें सफलता नहीं मिली। हम अभी मंत्रालय में नहीं बैठे हैं, पर हमें पूरा यकीन है कि आज भले ही हम छत्तीसगढ़ विधानसभा में सबसे बड़े विपक्षी दल नहीं होंगे, लेकिन प्रमुख विपक्ष की भूमिका हमारी पार्टी सड़क से लेकर सदन तक निभा रही है। अगले चार सालों में हमें जनता का विश्वास जीतने का मौका मिला है और उसका हम पूरा उपयोग करेंगे और मुझे पूरा विश्वास है कि 2023 में सरकार हम अपनी दम पर बनाएँगे।
फिर भी क्या कारण है, क्या वैचारिक मतभेद थे जो आप कांग्रेस से अलग हुए?
देखिए, पहले तो मैं ये स्पष्ट कर देना चाहता हूँ कि कोई निजी रंजिश के कारण या व्यक्तिगत दुश्मनी के कारण हम लोग कांग्रेस पार्टी से अलग नहीं हुए। आज भी मैं और मेरा परिवार अपने आप को नेहरू गांधी परिवार के एक अंग के रूप में मानता है। आ, मेरे पिताजी की तबीयत अचानक बिगड़ गई थी पिछले वर्ष। सोनिया जी का फ़ोन आया, राहुल जी का फ़ोन आया, मुझसे बात करी। उन्होंने पूछा कि आ, कोई भी प्रकार की अगर आवश्यकता हो, विदेश में अगर इलाज कराने ले जाना हो, तो वो हर तरह का सहयोग करने के लिए तैयार हैं। तो निजी संबंध अपनी जगह है, लेकिन जब Jogi जी ने पार्टी बनाने का निर्णय लिया तो वे आदरणीय सोनिया जी से मिले और उन्होंने उन्हें इस निर्णय से अवगत कराया और इस निर्णय का कारण भी बताया कि केवल एक ही कारण है कि अब जितनी भी मेरी ज़िंदगी शेष है, मैं छत्तीसगढ़ महतारी की सेवा करना चाहता हूँ। अगर आप इतिहास के पन्नों को उठा के देखें तो दोनों राष्ट्रीय दलों ने हमेशा छत्तीसगढ़ के साथ कुटाराघाती किया है। उन्नीस सौ बावन में उड़ीसा में हीराकुंड बांध बना, छत्तीसगढ़ डूबा। बासठ में उत्तर प्रदेश में रिहंद में बांध बना, फिर छत्तीसगढ़ डूबा। आज कन्हर नदी उत्तर प्रदेश में और पोलावरम आंध्र प्रदेश में बांध बन रहा है, फिर छत्तीसगढ़ डूब रहा है। हमारे हजारों परिवार विस्थापित हो जाएंगे, उनके लिए कौन लड़ाई लड़ रहा है? दोनों राष्ट्रीय दलों ने बिना छत्तीसगढ़ की जनता से पूछे, बिना उन्हें सुनवाई का अवसर दिए, ये फैसला कर लिया कि हमारे लिए आंध्र प्रदेश ज़्यादा महत्वपूर्ण है, हमारे लिए तेलंगाना ज़्यादा महत्वपूर्ण है, हमारे लिए उड़ीसा ज़्यादा महत्वपूर्ण है, हमारे लिए उत्तर प्रदेश ज़्यादा महत्वपूर्ण है। तो छत्तीसगढ़ की लड़ाई कौन लड़ेगा? जो 16 सांसद ले दे के हमारे दिल्ली में जाते हैं, वो वहाँ पर दरबारी बन के बने बैठे रहते हैं, जबकि हम चाहते हैं कि वो दमदारी से अपनी बात वहाँ रखें।
Amit ji, आपने गांधी परिवार की चर्चा की। आ, मेरे एकदम दिमाग में आया कि मैं जब एंटर कर रही थी आपके बंगले में, तब मैंने देखा कि राजीव गांधी जी की स्टैचू आपके यहाँ गार्डन में लगी हुई है। क्या कारण है, वो रह गई है यहाँ पर, पहुँची नहीं है जगह पर, या ठीक है रखी है तो ऐसा कुछ, या वाकई में आप गांधी परिवार से प्रेरित हैं इसीलिए गांधी जी आपको प्रेरणा देते हैं, इसलिए राजीव गांधी जी की स्टैचू आपके गार्डन में है?
देखिए, मैं आ, इसका उत्तर मेरे पिताजी के द्वारा एक लिखी गई पुस्तक है, स्वर्ण कण जन। जिन व्यक्तियों से वे प्रभावित हुए हैं ऐतिहासिक दृष्टि से, निजी तौर पर, उनका उन्होंने संक्षिप्त जीवन परिचय उस पुस्तक में दिया है। जैसे अमेरिका के राष्ट्रपति जॉन एफ कैनेडी ने किताब लिखी थी प्रोफाइल्स इन करेज, उसी के तर्ज पर ये किताब Jogi जी ने लिखी है और उसमें एक पूरा अध्याय उन्होंने राजीव जी को समर्पित किया है। राजीव जी के कारण वो आईएएस जैसी नौकरी रातों रात छोड़कर राजनीति में, सार्वजनिक जीवन में आ, आ, उन्होंने प्रवेश किया। आ, उसका एकमात्र कारण राजीव जी थे और उनका हमेशा सम्मान था, है और आगे भी रहेगा।
मतलब कांग्रेस का एक अंग ही है जनता कांग्रेस, या अलग है जनता कांग्रेस? क्योंकि प्रेरणा पूरी आपने बताया कि राजीव गांधी जी से मिली है Jogi जी को।
देखिए, कांग्रेस केवल एक पार्टी नहीं, एक विचारधारा है। पंडित जवाहरलाल नेहरू जी ने उस विचारधारा को परिभाषित भी किया, कहा कि हम हर चीज़ में समझौता कर सकते हैं, पर चार ऐसी चीज़ें हैं जिस पर हम कभी समझौता नहीं करेंगे। एक तो भारत की प्रबुद्धता और अखंडता, दूसरा सांप्रदायिकता, तीसरा समाजवाद और चौथा लोकतंत्र। ये जो चार स्तंभ हैं, इनके साथ हम कभी भी समझौता नहीं करेंगे। और आज जो देश में परिस्थितियाँ बन रही हैं, ऐसा लगता है कि इन चारों स्तंभों को कहीं ना कहीं से चुनौती का सामना करना पड़ रहा है। ऐसे में जो परिवार कांग्रेस पार्टी की सबसे बड़ी ताकत हुआ करता था, आज वही परिवार आ, बड़े दुख के साथ मुझे कहना पड़ रहा है, उस पार्टी की सबसे बड़ी कमजोरी बन गया है। ऐसे में कांग्रेस के लिए ही नहीं, पूरे देश के लिए चुनौती है कि किस प्रकार से सांप्रदायिक ताकतों आ, को चुनौती दी जा सके, किस प्रकार से ये जो चार स्तंभ हैं जिस पर आधुनिक भारत का निर्माण किया गया है उसको हम बरकरार और सुरक्षित रख सकें। और इसके लिए बेहद ज़रूरी है कि बड़ी पार्टी होने के नाते बड़ा दिल भी रखना चाहिए, जो कि जो वर्तमान में कांग्रेस का नेतृत्व था, अभी तो शायद नहीं है, उसमें ये देखने को नहीं मिला।
बड़ी पार्टी होने के नाते बड़ा दिल रखना चाहिए। Amit Jogi जी बहुत ही बेबाकी से हर सवाल का जवाब दे रहे हैं। फिलहाल वक्त ब्रेक का है, ब्रेक के बाद जल्द हाजिर होंगे। आप देखते रहिए दखल न्यूज़।
आप देख रहे हैं दखल न्यूज।
संगीत की स्वर लहरियों से,
सांस्कृतिक ताने बाने तक,
चंबल के बीहड़ों से,
नक्सलवादियों के गढ़ तक,
झोपड़ी से महलों तक,
ठेलों से मेलों तक,
पगडंडियों से सड़कों तक,
गांव से शहरों तक,
व्यापार से उद्योगों तक,
राजनीति से कूटनीति तक, आपके हक में।
दखल न्यूज़।
From quality education to 100% placement assistance, student gets everything at LNCT University.
इसीलिए LNCT University है most trusted name among students. Admissions open for UG and PG.
Choose the best to be the best. LNCT University. Log on to lnctu.ac.in.
आप देख रहे हैं दखल न्यूज।
ब्रेक के बाद आपका स्वागत है। सवालों का सिलसिला यूँ ही जारी है। Amit जी, राष्ट्र में राष्ट्रीय अध्यक्ष बोल देता है कि मैं नहीं हूं आपका अध्यक्ष, मैंने दे दिया इस्तीफा, और बहुत लोग मनाने जाते हैं, आपके प्रदेश के मुख्यमंत्री भी मनाने गए। क्या है ये सब?
देखिए, ये कांग्रेस पार्टी का आंतरिक मामला है, वो इस्तीफा दें नहीं दें ये उनका निजी निर्णय है और जो भी उनका निर्णय है उसका मुझे लगता है सबको सम्मान करना चाहिए।
कांग्रेस पार्टी के वजूद से लेके अब तक अध्यक्ष गांधी परिवार का ही रहा, तो ये बहुत बड़ा बदलाव की स्थिति नहीं बन रही है? अगर गांधी परिवार का अध्यक्ष नहीं तो फिर कौन?
देखिए, अगर हम हाल ही का इतिहास देखें तो पिछले 25 सालों में दो ऐसे भी अध्यक्ष रहे हैं जो उस परिवार के सदस्य नहीं रहे। आदरणीय नरसिम्हा राव जी रहे, आदरणीय सीताराम केसरी जी रहे, और दोनों का परफॉर्मेंस देखा जाए तो 221 सांसद और एक सौ इक्यावन सांसद और दूसरी तरफ जो आज की स्थिति है 44 और बावन सांसद। तो ये कहना कि बाकी कोई कांग्रेस अध्यक्ष पद के साथ न्याय नहीं कर पाएगा, ये मैं समझता हूँ कि गलत है।
तीन प्रदेश हैं, छत्तीसगढ़, मध्य प्रदेश और आपका राजस्थान। तीनों ही प्रदेश में बहुत भारी बहुमत के साथ कांग्रेस आई, मुख्यमंत्री बने, लेकिन लोकसभा में हार का चेहरा देखना पड़ा। क्या कारण रहा?
देखिए, भारी बहुमत के साथ तो केवल छत्तीसगढ़ में ही आई, बाकी दोनों प्रदेशों में देखा जाए, मध्य प्रदेश में और राजस्थान में, तो तो वहाँ पर कांग्रेस आज भी लाइफ सपोर्ट सिस्टम पर चल रही है।
थोड़ा सा थोड़ा सा गठबंधन करना पड़ा।
और जो हाल आज कर्नाटक में देखने को मिल रहा है, अतिशयोक्ति नहीं होगी अगर कुछ महीने में जो आदरणीय महानुभाव अब केंद्रीय गृह मंत्रालय में बैठ गए हैं, उनकी कृपा दृष्टि अगर मध्य प्रदेश और राजस्थान पर पड़ी तो ये दोनों सरकारें भी लाइफ सपोर्ट सिस्टम से हट सकती हैं, सत्ता परिवर्तन वहाँ पर भी हो सकता है। इसलिए मैं ये नहीं मानता कि कांग्रेस को भारी बहुमत छत्तीसगढ़ को छोड़ बाकी दोनों राज्यों में मिला था।
छत्तीसगढ़ में लेकिन आप भी लगे थे और बीजेपी भी लगी थी, उसके बावजूद भी भारी बहुमत मिला, क्यों?
देखिए, आदरणीय मुख्यमंत्री जी हमेशा ये बोलते हैं अपने भाषणों में कि अगर Jogi पार्टी नहीं लड़ती, विधानसभा चुनाव नहीं लड़ती, तो भारतीय जनता पार्टी दो तीन सीटों पर सिमट जाती। हमने लोकसभा चुनाव में एक सैद्धांतिक निर्णय लिया कि 11 की 11 लोकसभा सीटों में हमें बीजेपी को परास्त करना है। हम नहीं चाहते कि गैर सांप्रदायिक वोट बटे, इसलिए हमने खुद आगे आकर ये निर्णय लिया कि हम चुनाव नहीं लड़ेंगे। और नतीजा क्या हुआ? जो अड़सठ सीट लेके आई थी पार्टी, वो दो सीटों पर सिमट गई। तो ये अब मुख्यमंत्री जी को तय करना है कि जो ये बार-बार आरोप लगाते हैं कि janta Congress, Jogi Congress, बीजेपी की बी टीम है, हम बी टीम है, सी टीम है, ए टीम है, क्या है? हमारा इसमें मत बहुत क्लियर है, हम किसी की बी टीम नहीं है, हम छत्तीसगढ़ियों की ए टीम है। और रही बात बी टीम की, तो अगर राष्ट्रीय स्तर पर देखा जाए तो कांग्रेस पार्टी की जो भूमिका रही, तीन जो सबसे बड़े राज्य हैं जहाँ सबसे ज़्यादा सांसद जाते हैं, उत्तर प्रदेश, बिहार, वेस्ट बंगाल, जहाँ पे कांग्रेस का वर्चस्व ना के बराबर है, वहाँ उन्हें क्षेत्रीय दलों के साथ तालमेल बैठाना था। उड़ीसा में, आंध्र प्रदेश में, तेलंगाना में तालमेल बैठाना था, तब जाके वो नरेंद्र मोदी जी और Amit शाह जी को चुनौती दे पाते, ऐसा उन्होंने किया नहीं। जहां तक छत्तीसगढ़ की बात मैं करूं तो 29 राज्य में केवल एक ही राज्य ऐसा है जहां पे आज भी अधिसूचना जारी है जो शासकीय कर्मचारियों को आरएसएस की गतिविधियों में भाग लेने के लिए प्रोत्साहित करती है। अभी तक श्री भूपेश बघेल जी ने उस अधिसूचना को खारिज नहीं किया है। एक ऐसे व्यक्ति को प्रदेश का महाधिवक्ता उन्होंने बना दिया जो आदरणीय राहुल गांधी जी को इंडिया का पप्पू और गधा बोलता है, जो ये बोलता है कि गौ मांस खाने वाले मुसलमानों को बांग्लादेश और पाकिस्तान भेज देना चाहिए, ऐसे व्यक्ति को उन्होंने यहाँ का महाधिवक्ता बना दिया। और जो आम नागरिक और पत्रकार बिजली का संकट झेल रहे हैं, जब वो सोशल मीडिया में पोस्ट डालते हैं या समाचार छापते हैं तो उनके ऊपर देशद्रोह जैसी संगीन धारा लगा दी जाती है। तो पहले तो आदरणीय भूपेश बघेल जी को यह स्पष्ट करना पड़ेगा कि इन तीन ठोस प्रमाणों के परिप्रेक्ष्य में छत्तीसगढ़ महात्मा गांधी जी के रास्ते में जा रहा है या फिर गोडसे के रास्ते में।
ए टीम और बी टीम की आप बात कर रहे हैं, ये चर्चा कितनी सही है कि आप बीजेपी से सपोर्ट मांग रहे हैं?
देखिए, विपक्षी दल होने के नाते हमारे पास, हमारे गठबंधन में सात विधायक हैं। हमें ये लगता है कि पंद्रह साल में जितना रमन सिंह जी ने छत्तीसगढ़ की बर्बादी करी है, उसका रिकॉर्ड बुलेट ट्रेन की गति से भूपेश बघेल जी ने तोड़ दिया है। आ, शराब बंदी की बात करने वाले आदरणीय भूपेश बघेल जी ने पिछले छः महीनों में दारू का दाम, दारू का ब्रांड, दारू का टाइम, दारू का काउंटर सब बढ़ा के पूरे छत्तीसगढ़ को शराब मंडी में तब्दील कर दिया।
उनका कहना है कि रेवेन्यू बढ़ाने का रास्ता यही है, छत्तीसगढ़ के खजाने खाली हैं।
आ, अब मुझे नहीं मालूम कि उनका क्या कहना है इस संबंध में। अधिकृत तौर पर तो उन्होंने कुछ भी इस पे नहीं कहा है, बोल रहे हैं कि मैं अध्ययन कर रहा हूँ, जबकि अध्ययन उन्हें ये ये शराबबंदी की बात अपने जन घोषणा पत्र में रखने के पहले कर लेना था। जब जन घोषणा पत्र में उन्होंने घोषणा कर दी, गंगा जल हाथ में लेकर ये कसम खा ली कि जिस दिन मैं मुख्यमंत्री बनूँगा, मेरी सरकार बनेगी, मैं शराबबंदी लागू कर दूँगा। तो अब ये कहना कि हम इसका अध्ययन करेंगे, ये अब बहुत लेट हो चुका है। उसी हिसाब से रमन सिंह जी ने पंद्रह सालों में तीन खदानें अडानी को दी थी। पाँच महीने में आदरणीय भूपेश बघेल जी ने पाँच खदानें अडानी को पिछले दरवाजे के रास्ते से दे डाली। छत्तीसगढ़ को अडानीगढ़ बना दे रहे हैं। कर्जा माफी की बात उन्होंने कही थी, उसको भी अभी तक पूरा नहीं कर पाए। उन्होंने वादा किया था कि हम बिजली बिल हाफ कर देंगे, बिजली बिल हाफ तो हुआ नहीं, बिजली हाफ हो गई। तो इतने सारे मुद्दे अब हमारे सामने हैं कि janta की तरफ से अब हमारा ये दायित्व बनता है कि आगामी विधानसभा सत्र में हम सरकार के विरुद्ध नियम 143 के अंतर्गत अविश्वास प्रस्ताव लेकर आए। अविश्वास प्रस्ताव लाने के लिए हमें नौ विधायकों की आवश्यकता है। नब्बे में से जो एक बटा दस हिस्सा है, जब तक उतनी संख्या में विधायक दस्तखत नहीं करते हैं, वो अविश्वास प्रस्ताव ग्राह्य नहीं किया जाता है चर्चा पर। पर जब नौ दस्तखत हो जाते हैं तो उस पर सारी कार्रवाई रोककर चर्चा करनी पड़ती है। तो हमने भारतीय janta पार्टी से ये आग्रह किया है कि आपके पास भी विधायकों की संख्या है, दो विधायक अगर हमारे इस दस्तावेज में दस, दस्तखत कर देंगे तो हम सरकार को चौतरफा घेर सकेंगे।
अगर आप ऐसा करते हैं तो आप छत्तीसगढ़ के हितैषी सिद्ध होंगे, और अगर आप ऐसा नहीं करते हैं तो ये सिद्ध हो जाएगा कि इस पाप में आप भी बराबरी के भागीदार हैं।
Amit जी, जैसे अभी चर्चा हो रही थी कि बिजली, मध्य प्रदेश और छत्तीसगढ़ में कांग्रेस आने के बाद बिजली कुछ ज़्यादा ही जा रही है।
देखिए, जब छत्तीसगढ़ राज्य बना, एमपीईबी का विभाजन करके सीएसईबी का निर्माण किया गया। ओवरनाइट छत्तीसगढ़ राज्य बिजली सरप्लस राज्य हो गया। पर विगत चौदह वर्षों में जहाँ बिजली की खपत तो बढ़ती रही, उत्पादन जस का तस रहा। इसके लिए मैं पूरी तरह से डॉक्टर रमन सिंह जी की दूरदृष्टि के अभाव को जवाबदार मानता हूँ। उन्होंने एक मेगावाट यूनिट बढ़ाने का भी अपनी ओर से कोई प्रयास नहीं किया, जिसका खामियाजा आज हमको भुगतना पड़ रहा है। आज प्रतिवर्ष सरकार कुछ भी कहे, कुछ भी आंकड़ेबाजी दिखाए, जो मेरे पास ठोस प्रमाण हैं वो ये प्रमाणित करते हैं कि छत्तीसगढ़ में प्रतिवर्ष 407 करोड़ यूनिट बिजली की कमी है और उसके बावजूद आदरणीय भूपेश बघेल जी की सरकार 209 करोड़ यूनिट बिजली तेलंगाना को बेच रही है। तो ऐसे में बिजली बिल तो हाफ नहीं होगा, बिजली जरूर हाफ होगी।
Amit जी, आप राजनीति में क्यों, अपने पिताजी के लिए या खुद के लिए?
मैं ना अपने पिताजी के लिए राजनीति में आया हूँ, ना खुद के लिए। आ, एक विचारधारा से मैं जुड़ा हुआ हूँ और वो है छत्तीसगढ़ प्रथम विचारधारा। छत्तीसगढ़ की किस प्रकार से सबसे बेहतर तरीके से सेवा की जा सकती है, इस उद्देश्य के साथ मैं राजनीति में आया हूँ। और पिछले दस वर्षों में सार्वजनिक जीवन में रहते हुए मैंने यही प्रयास किया है कि उसी उद्देश्य को प्राथमिकता देते हुए अन्य युवा भी राजनीति से जुड़े।
मेरा आखिरी सवाल, छत्तीसगढ़ महतारी के लिए सबसे बेस्ट विजन जो हो सकता है, रमन सिंह का रहा कि भूपेश बघेल का रहा या अजीत जोगी Amit Jogi का है?
देखिए, तीनों में जो विजन की बात है, मैं कहूँगा कि जहाँ तक कांग्रेस पार्टी की बात है, नो विजन।
जहाँ तक बीजेपी की बात है, नो विजन ओनली रमन, और जहाँ तक हमारी पार्टी की बात है, विजन छत्तीसगढ़ नंबर वन।
शुक्रिया Amit जी, आपने हमसे बात की। इस चर्चा में खास बातें रही कि Amit Jogi ने बहुत बेबाकी से बात रखी और छत्तीसगढ़ महतारी के लिए काम करने की बात कही। Amit Jogi ने साफ शब्दों में स्पष्ट कर दिया कि वो छत्तीसगढ़ की राजनीति से बैक फुट नहीं जाएंगे, चाहे भले ही उन पर कितने भी सवालिया निशान लगते रहे हों। कैमरामैन के राव के साथ शेफाली गुप्ता, दखल न्यूज़, भोपाल।
आप देख रहे हैं दखल न्यूज।